आप शायद उस परिंदे को पहली बार देख रहे हैं। दुनिया के अक्सर लोग उस परिंदे के बारे में नहीं जानते क्योंकि उस परिंदे की जिंदगी बहुत खफिया होती है। दुनिया में उस परिंदे में से सिर्फ सैंतालीस जिंदा हैं। परिंदे का अंडा बहुत ही अजीब होता है। उनके अंडे बहुत चमकदार और रंगीन होते हैं। मादा परिंदे अंडे देते हैं और छोड़ते हैं, फिर नर परिंदे उन अंडों की देखभाल करते हैं। उनके अंडे मुख्तलिफ रंगों के होते हैं, लेकिन उनका साइज मुर्गी के अंडों से मिलता जुलता है। जमनोफ्यूना। ये मुखलक कीड़े की तरह फैलती है। ये आमतौर पर दस सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है, लेकिन उनकी कुछ नस्लें काफ़ी लंबी हैं। ये एक सांड की तरह लगता है। उनकी ज़्यादातर नस्लें बच्चों को जन्म देती हैं। कुछ अनवा ऐसी भी हैं जो अजीब नजर आने वाले अंडे देती हैं। उनके अंडे साइज में बहुत छोटे होते हैं, लेकिन उनके अंडे बिल्कुल शिफाफ होते हैं। आप उन अंडों के अंदर बच्चे भी देख सकते हैं। यही नहीं बल्कि अंडों के अंदर बच्चों को हरकत करते भी देखा जा सकता है। उसकी जिंदगी बहुत अजीब है। Horn shark. आप में से अक्सर शार्क के बारे में जानते होंगे, लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि शार्क भी अंडे देती है, लेकिन उनकी सत्तर नस्लें जन्म देती हैं और बाकी तीस अंडे देती हैं। उस शार्क के अंडे बहुत मुनफरिद होते हैं। देखने से ऐसा लगता है कि कोई चीज़ गोल गोल घूम रही है। ये अंडे बाहर से बहुत मजबूत होते हैं। अंडे देने के बाद शार्क अंडों को मुंह से पकड़कर महफूज मकाम पर ले जाती है। जब उनको रखा जाता है तो ये अंडे बहुत नर्म होते हैं, लेकिन बाद में ये आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होना शुरू हो जाते हैं। इसे देखकर कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि ये अंडा है, क्योंकि ये समंदरी खूल जैसा लगता है। पीले सर की जबड़ी दुनिया की तमाम मछलियों की देखभाल मादा करती है, लेकिन जा फिश के मामले में ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। जा फिश बारह सेंटीमीटर लंबी हो सकती है। नर मछली अंडों को अपने मुंह में रखती है। अंडे देने के बाद मादा मछली वहां से हजरत कर जाती है और नर मछली अंडों को अपने मुंह में ले लेती है। ये अंडों को नहीं खाता बल्कि उनको उस वक्त तक मुंह में रखता है जब तक कि बच्चा उनसे बाहर न आ जाए। आक्टोपस। मादा आक्टोपस अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक बार अंडे देती है। आक्टोपस अंडे देने से पहले समंदरी खूल के नीचे या किसी बड़ी चट्टान के नीचे चला जाता है। उसके बाद ये वहां एक घर बनाता है और एक साथ इसी हजार अंडे देता है। ये अंडे अंगूर के फल की तरह नजर आते हैं और हर गुच्छे में बीस अंडे होते हैं। मादा आक्टोपस हर वक्त अंडों के करीब रहती है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि मादा आक्टोपस बच्चे के बाहर आने तक बगैर कुछ खाए अंडों की देखभाल करती है। देव हिकल वाटर बिग। पानी के बड़े कीड़े दुनिया के हर हिस्से में पाए जाते हैं। ये वाटर बिग पंद्रह सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है। उस छोटे आफरीत ने तैराकी के दौरान लोगों को काट लिया। ये काटने से शदीद दर्द हो सकता है। वो अंडे देते हैं और आप उनके अंडों को उनकी पेट पर आसानी से देख सकते हैं। मजे की बात यह है कि मादा कीड़े नर कीड़े के ऊपर अंडे देते हैं और नर कीड़े उन अंडों की देखभाल करते हैं। ये अंडे नर कीड़े की पश्त पर तकरीबन दस से पंद्रह दिन तक रहते हैं। उन अंडों से बच्चे निकलने के बाद उसका पेट मुकम्मल तौर पर साफ हो जाता है।
Pacific white skate.
आपने स्कीट फिश को टीवी या Internet पर देखा होगा। ये समंदरी मुखलाक में बहुत मुनफरिद है और उनके अंडे भी बहुत मुनफरिद हैं।
उस मछली के अंडे छोटे थैलों में होते हैं। ये जानदार समंदर की गहराइयों और ठंडे पानी में अंडे देते हैं। ये थैले देखने में बहुत अजीब हैं और उनके ऊपर एक छोटा सा सुराख है जिसकी मदद से ऑक्सीजन उसके अंदर जाती है। स्केट के अंडे बहर अल-काहल में पाए जाते हैं।